आइए शुरू करते हैं केंद्रीय वित्त आयोग। केंद्रीय वित्त आयोग का गठन हम लोग जानते हैं कि अनुच्छेद 280 के तहत, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष के लिए किया जाता है है ना। इसका पूरा नाम है केंद्रीय वित्त आयोग, है ना। यह एक संवैधानिक संस्था है, अनुच्छेद 280 में इसका उल्लेख किया गया है। केंद्रीय वित्त आयोग में कितने सदस्य होते हैं? तो एक अध्यक्ष होते हैं, एक अध्यक्ष के अतिरिक्त चार सदस्य होते हैं, यानी कि टोटल पाँच मेंबर होते हैं केंद्रीय वित्त आयोग का। केंद्रीय वित्त आयोग क्या कार्य करता है? तो केंद्रीय कर करों में राज्यों का हिस्सा प्रदान करना और केंद्र राज्य के बीच अगर किसी प्रकार का वित्तीय विवाद है तो उन विवादों का निपटारा करना केंद्रीय वित्त आयोग का काम है। ये केंद्रीय वित्त आयोग केंद्रीय कर राजस्व में राज्यों को कितना प्रतिशत हिस्सेदारी दिया जाए इसकी सिफारिश करता है और इसके सिफारिश के आधार पर केंद्र के द्वारा राज्यों को वित्तीय अनुदान दिया जाता है। केंद्रीय कर राजस्व में राज्यों को हिस्सेदारी दिया जाता है। अभी तक कितना कितना वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है? तो पंद्रह वित्त आयोग का गठन अभी तक किया जा चुका है, पंद्रह, है ना। तो पहला वित्त आयोग 1951 में केसी नियोगी की अध्यक्षता में किया गया था। शुरुआत का कम से कम चार अध्यक्ष का नाम याद रखेंगे और अंतिम का चार अध्यक्ष का नाम याद रखना है। तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी 1951। द्वितीय वित्त आयोग का गठन 1956 में किया गया था के संथानम की अध्यक्षता में। तृतीय वित्त आयोग का गठन 1960 में किया गया था ए के चंद्रा की अध्यक्षता में। और फोर्थ फाइनेंस कमीशन का गठन डॉक्टर पी वी राज मन्नार की अध्यक्षता में किया गया था। तो शुरुआत का ये चार ध्यान में रखना है और अंत का चार देखेंगे। बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे सी रंगराजन, जो पहले आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके थे। ओके, तेरहवें वित्त आयोग का गठन 2007 में किया गया था विजय केलकर की अध्यक्षता में। चौदहवें वित्त आयोग का गठन 2012 में किया गया था why we Reddy, ये भी आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके थे, उनकी अध्यक्षता में। और पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन 2017 में किया गया, एन के सिंह इसके अध्यक्ष हैं, है ना। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग का जो सिफारिश है वह लागू हो चुका है। पंद्रहवां वित्त आयोग का सिफारिश लागू हो चुका है। आपको बता दें पंद्रहवां वित्त आयोग जो है 2021 से 2026 तक का सिफारिश लागू किया है। एन के सिंह की अध्यक्षता वाली पंद्रहवें वित्त आयोग का सिफा के सिफारिश को सरकार मान ली है और इसकी सिफारिश को लागू कर दिया गया है। इसका सिफारिश कब तक लागू रहेगा? तो 2021 से 26 यानी पाँच साल के लिए लागू रहेगा। पंद्रहवां वित्त आयोग जो है, वह चौदहवें वित्त आयोग सिफारिश किया था कि केंद्रीय कर राजस्व में बयालीस परसेंट का हिस्सेदारी राज्यों को दिया जाए। केंद्रीय कर राजस्व में 42 परसेंट की हिस्सेदारी राज्यों को दिया जाए, ये चौदहवां वित्त आयोग सिफारिश किया था। तो पंद्रहवां वित्त आयोग भी ये सिफारिश को जारी रखा कि बयालीस परसेंट बयालीस परसेंट जो है वो हम देंगे। बयालीस परसेंट में जो है इकतालीस परसेंट सभी राज्यों को मिलेगा और एक परसेंट जो है वह अभी वर्तमान में जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो दो केंद्र शासित प्रदेश बना है, उसके लिए वित्त आयोग एक परसेंट देने की बात किया है। इकतालीस परसेंट सभी राज्यों को मिलेगा और जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के के विकास के लिए वित्त आयोग एक परसेंट अतिरिक्त राशि देने की बात की है। तो टोटल बयालीस परसेंट जो कि चौदहवां वित्त आयोग सिफारिश किया था, उसी आयोग के सिफारिश को पंद्रहवां वित्त आयोग भी जारी रखा है। अंतर क्या है कि इकतालीस परसेंट सभी राज्यों को और एक परसेंट जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लिए रखा गया है। ये ध्यान में रखना है। पंद्रहवां वित्त आयोग का सिफारिश हमेशा ध्यान में रखेंगे। 2021 से 26 के काल में लागू किया गया है। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग का सिफारिश ही कार्य कर रहा है। अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। तो अभी तक टोटल वित्त आयोग का गठन कितनी बार हुआ है? तो पंद्रह बार वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है। ओके, वित्त आयोग का क्या का कार्य ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रखेंगे। फिर से हम चर्चा कर देते हैं कि वित्त आयोग का दो प्रमुख कार्य है। पहला, केंद्रीय कर राजस्व में राज्यों को कितना प्रतिशत हिस्सेदारी दिया जाए, इसकी सिफारिश करता है। और दूसरा, केंद्र और राज्य के बीच अगर किसी प्रकार का वित्तीय विवाद हो गया है तो उन विवादों का भी निपटारा केंद्रीय वित्त आयोग करता है, जो कि एक संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद 280 में इसका वर्णन किया गया है। मेंबर कितने हैं? तो पाँच मेंबर, एक अध्यक्ष होंगे, एक अध्यक्ष प्लस चार मेंबर। ओके, तो ये केंद्रीय वित्त आयोग के बारे में इतनी जानकारी हमें रखनी होगी। ओके, अब आइए अब आइए GST के बारे में समझ जानकारी। GST के बारे में पूरी जानकारी हम लोग हासिल करेंगे। GST का पूरा नाम गुड्स एंड सर्विस टैक्स, यानी कि वस्तु और सेवा कर। इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनासी में किया गया, 279 में। GST एक डेस्टिनेशन और इनडायरेक्ट टैक्स। डेस्टिनेशन का मतलब है कि जिस जगह पर माल का डिलीवरी हुआ वहाँ पर टैक्स लगता है और ये इनडायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर है, डेस्टिनेशन एंड इनडायरेक्ट टैक्स है। GST को लागू करने की पहली सिफारिश केलकर आयोग ने किया था। केलकर आयोग पहली बार GST को देश में लागू करने की सिफारिश किया और एक GST बिल के प्रारूप को तैयार किया गया था। इसके लिए जो है असीम दास गुप्ता समिति का गठन किया गया था। GST बिल के प्रारूप को तैयार करने के लिए असीम दास गुप्ता समिति का गठन किया गया था। सर्वप्रथम 2006 ईस्वी में, है ना, केंद्रीय बजट में पहली बार GST को लागू करने की घोषणा की गई थी 2006 ईस्वी में, है ना। पहली बार लागू करने की घोषणा की गई थी, लागू हुआ नहीं था, घोषणा किया गया था। विश्व में अगर देखेंगे तो विश्व विश्व स्तर पर फ्रांस में, फ्रांस पहला देश है जहां पर GST को लागू किया गया था 1954 में और 160 देशों में, है ना, GST लागू है। भारत एक सौ इकसठवां देश है जहां पर जी की GST को लागू किया गया है। ओके, भारत में GST लागू किया गया 1 जुलाई 2017 को और इस अवसर पर प्रत्येक वर्ष जो है 1 जुलाई को GST दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत में GST 1 जुलाई 2017 ईस्वी से लागू किया गया देश भर में। ठीक है, असम पहला राज्य था जो GST कानून को अपने राज्य में लागू किया था और अंतिम राज्य कौन था? जम्मू कश्मीर, जहां पर GST कानून लागू हुआ था। ओके, GST एक बृहत अप्रत्यक्ष कर है, है ना, इसमें कई अप्रत्यक्ष करों का विलय कर दिया गया है। GST के अंतर्गत 17 अप्रत्यक्ष करों, है ना, 17 अप्रत्यक्ष कर में महत्वपूर्ण है वैट है, सेवा कर है, एक्साइज ड्यूटी है, ये सभी अप्रत्यक्ष करों का विलय GST में कर दिया गया है। इसमें 8 केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर हैं और 9 राज्य का अप्रत्यक्ष कर है। 17 अप्रत्यक्ष करों का विलय किया गया है और 23 उपकर, उपकर यानी कि शेष, शेष का मतलब कि कर के अतिरिक्त सरकार जो राशि लेती थी, कर मान ली 10% ले रही है तो 10% के अतिरिक्त 1 या 2% सरकार किसी विशेष खर्च के लिए राशि लेती थी, उसको शेष कहा जाता था। तो 23 शेष को समाप्त कर दिया किया गया, उपकरों को का विलय कर दिया गया। ठीक है, GST से संबंधित संपूर्ण निर्णय लेने का अधिकार दिया गया GST काउंसिल को। GST काउंसिल का गठन किया गया था अनुच्छेद दो ए के तहत। आज भी GST के तहत कोई भी अगर निर्णय लेना है, GST से संबंधित कोई निर्णय लेना है, तो वह GST काउंसिल की बैठक में निर्णय लिया जाता है। ठीक है, GST काउंसिल की बैठक में GST से संबंधित समस्त निर्णय लिए जाते हैं। GST काउंसिल का गठन सितंबर 2016 ईस्वी में किया गया। GST काउंसिल का गठन सितंबर 2016 ईस्वी में किया गया। GST काउंसिल के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो केंद्रीय वित्त मंत्री। बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है, GST काउंसिल के अध्यक्ष केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं। उपाध्यक्ष कौन होंगे? तो राज्य सरकारों के मंत्रियों के बीच निर्वाचित कोई मंत्री होगा, वह उपाध्यक्ष होगा। सदस्य कौन होंगे? तो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री तथा सभी राज्यों के वित्त मंत्री, है ना, यानी कि अध्यक्ष होंगे वित्त मंत्री, है ना, उपाध्यक्ष राज्य सरकारों के मंत्रियों के बीच कोई एक मंत्री होगा उपाध्यक्ष। सदस्य कौन होगा? तो केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री होगा और सभी राज्यों के वित्त मंत्री इसके मेंबर होंगे। वर्तमान में 33 मेंबर हैं। आपको GST काउंसिल में कितने मेंबर हैं? तो 33 मेंबर हैं। वर्तमान में कितने मेंबर हैं? 33 मेंबर हैं। ओके, GST में कर का ढांचा कैसा है? तो GST में चार कर का ढांचा है, चार स्लैब बनाया गया है, पाँच परसेंट का, बारह परसेंट का, अठारह परसेंट का और अट्ठाईस परसेंट का। जो छोटा वस्तु है, छोटा उत्पाद है, उस पर पाँच परसेंट का टैक्स लगता है, उससे बड़ा उत्पाद है तो बारह परसेंट का, उससे बड़ा है अठारह परसेंट का, और जो सबसे बड़ा उत्पाद है उस पर GST अट्ठाईस परसेंट लिया जाता है। GST वर्तमान में GST में पेट्रोल, अल्कोहल, इलेक्ट्रिसिटी को शामिल नहीं किया गया। पेट्रोल, अल्कोहल और इलेक्ट्रिसिटी आज भी GST के दायरे के बाहर हैं। हालाँकि मांग किया जा रहा है कि पेट्रोल को GST में शामिल किया जाए, लेकिन अभी तक पेट्रोल, अल्कोहल और इलेक्ट्रिसिटी को GST में शामिल नहीं किया गया है, ये ध्यान में रखना है। ओके, GST अप्रत्यक्ष एवं गंतव्य कर है, और प्रत्यक्ष एवं गंतव्य कर का मतलब कि मान लिया जाए कि दिल्ली से कोई वस्तु पटना भेजा गया, पटना में डिलीवरी हुआ, वस्तु का डिलीवरी कहाँ हुआ? पटना में, तो पटना में जो है वह GST लगेगा, है ना। इसमें उन राज्यों को विशेष फायदा हो रहा है या आगे होगा जहाँ पर माल का डिलीवरी ज़्यादा होता है है ना। बिहार जैसे राज्यों को GST में आगे फायदा होने की संभावना है, क्योंकि बिहार में दूसरे राज्यों से माल ज़्यादा आता है है ना। तो माल का जहाँ डिलीवरी होगा, है ना, वहीं पर GST लगेगा, इसलिए इसका इसका नाम है गंतव्य कर, डेस्टिनेशन कर। ओके, GST का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। GST में पंजीकरण, GST में पंजीकरण कराना होता है, रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, और रजिस्ट्रेशन संख्या कितना है तो 15 डिजिट का पंजीकरण संख्या कितना है तो 15 डिजिट का पंजीकरण संख्या है, ध्यान में रखना है। GST जो है वह सभी व्यवसायियों पर लागू नहीं किया गया है। 20 लाख या उससे अधिक, 20 लाख वार्षिक या उससे अधिक का व्यवसाय करने वाले व्यक्ति को GST रजिस्ट्रेशन करवाना आवश्यक है। और विशेष राज्यों में ये 10 लाख रुपया वार्षिक किया गया। विशेष राज्य मतलब नॉर्थ ईस्ट में 10 लाख रुपया वार्षिक है और जो बड़े राज्य हैं वहाँ पर 20 लाख से अधिक का व्यवसाय करने वाला कोई दुकानदार है, व्यवसायी है, उसको GST बिल लेना आवश्यक होता है। GST में रजिस्ट्रेशन करवाना आवश्यक होता है, तभी वह अपने माल की खरीद बिक्री कर सकता है। वर्ष 2018 ईस्वी में, 1 अप्रैल 2018 ईस्वी में GST में ई वे बिल को लाया गया। ई वे बिल बड़ा ही महत्वपूर्ण है, ई वे बिल लाया गया। इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा हम इसके बारे में बताना चाहेंगे कि मान मान लिया जाए कि दिल्ली से पटना, दिल्ली से पटना के लिए कोई ट्रक चली सामान लाद कर पटना में भेजने के लिए, तो पहले क्या होता था कि दिल्ली से दिल्ली का बॉर्डर पास किया तो वहाँ पर टैक्स देना है, यूपी के बॉर्डर में आया तो ट्रक ड्राइवर को वहाँ टैक्स देना है, पटना आया फिर टैक्स देना है, है ना। ई वे बिल में क्या है कि एक बार अगर दिल्ली में टैक्स लग गया तो और कहीं दूसरे जगह उसको टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है, पहला। दूसरा, इसमें इंटरनेट के माध्यम से बिल को जनरेट किया जाएगा और मतलब बिल में ही एक चिप लगा होगा जिससे ट्रक की गतिविधि को हम देख सकते हैं कि ट्रक जो है कहाँ पर है, अभी दिल्ली से पटना चला था तो कहाँ तक पहुँचा है, उसमें जो है वह गतिविधि का इनको हम देख सकते हैं, ठीक है। तो ये ई वे बिल बड़ा कारगर अभी साबित हो रहा है, है ना। और इसमें जो बार बार जो टैक्स देना पड़ता था, टैक्स से बचा जा रहा है। ये 1 अप्रैल 2018 ईस्वी से GST के तहत लाया गया ई वे बिल। GST जो भारत में लाया गया है वह कनाडा के मॉडल पर आधारित है GST. ओके, GST के ब्रांड एम्बेसडर यानी कि GST का प्रचार करने के लिए फिल्म अभिनेता अमिताभ बच्चन को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। GST का तीन रूप है। GST तीन प्रकार का होता है, कौन कौन सा देख लीजिए। तो पहला है सीजीएसटी। सीजीएसटी का पूरा नाम है central goods and service tax. IGST inter state goods and service tax. SGST state government goods and service tax, है ना। Central goods and service tax यानी कि जो केंद्रीय माल और सेवा है उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स लेगी। जो केंद्र क्या केंद्र के द्वारा राज्य को भेजा जा रहा है, है ना, या दो राज्यों के बीच केंद्र के द्वारा किसी राज्य में माल भेजा जा रहा है या दो राज्यों के बीच माल भेजा जा रहा है तो उस पर आईजीएसटी लगता है, है ना। और अगर राज्य का राज्य के द्वारा माल भेजा जा रहा है एक राज्य से दूसरे राज्य में तो उस पर एसजीएसटी लगता है, स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक है। तो तीन रूप है, सीजीएसटी, आईजीएसटी और एसजीएसटी, ये GST का तीन रूप है, ठीक है। के इसमें जो है <clears throat> GST bill को संसद में 122वां संशोधन के तहत रखा गया था और 101वां संशोधन अधिनियम के तहत GST कानून पारित हुआ और 1 जुलाई 2017 ईस्वी से GST कानून देश भर में लागू हो गया। लेकिन GST बिल, GST जो टैक्स है बहुत ही बेहतरीन टैक्स है, लेकिन अभी तक इसमें कई खामियां विद्यमान है। खामी क्या है कि अभी भी छोटे स्तर पर जो है GST में कई मतलब पेचीदा है, कई मामला है जिससे जो है काफ़ी विवादित होता है। विवाद का एक बड़ा कारण है कि बहुतों बार लोगों को ये कंफ्यूजन हो जाता है कि किस वस्तु पर सीजीएसटी लगेगा, किस वस्तु पर आईजीएसटी लगेगा और किस वस्तु पर एसजीएसटी लगेगा। हालांकि जब भी GST काउंसिल की बैठक बुलाई जाती है तो इन समस्याओं पर पर ध्यान दिया जाता है और समस्याओं के निदान का प्रयास किया जाता है। लेकिन आज भी छोटे लेवल पर, खासकर छोटे जो दुकानदार हैं, व्यवसायी हैं, उनको GST के कई प्रावधान समझ में नहीं आते हैं कि कैसे टैक्स कैसे टैक्स देना पड़ेगा या हम कैसे टैक्स लेंगे। हालांकि ये GST जो है वह बहुत ही बेहतरीन कर है, है ना, बहुत ही बेहतरीन कर है कर है। कह सकते हैं कि GST कानून जो हमारे देश में लागू हुआ 1 जुलाई 2017 ईस्वी से, तो एक आर्थिक क्रांति लेकर आया, है ना। जो बार बार टैक्स जो है वह देना होता था, वह टैक्स का एक केंद्रीय कर है। इस GST का एक नारा है, एक देश एक कर, एक देश एक कर।
एक देश एक कर, इसका नारा वन नेशन वन टैक्स, इसका नारा है। तो ये धीरे धीरे GST का जो है वह और भी आगे इसका दायरा बढ़ेगा और उम्मीद किया जाना चाहिए कि GST से जो है एक देश एक कर का जो स्वप्न है, हालाँकि अभी तक एक देश एक कर का का जो स्वप्न देखा गया है वह मतलब पूरा नहीं हो पाया है, लेकिन आगे यह उम्मीद किया जाना चाहिए कि वन नेशन वन टैक्स का जो स्वप्न है या जो लक्ष्य है वह GST के माध्यम से निश्चित रूप से पूरा किया जा सकता है। यह एक बेहतरीन कर है और इसी कारण दुनिया में एक सौ इकसठ इंडिया को लेकर एक सौ इकसठ देशों के द्वारा GST को जो है एक सौ इकसठ देशों के द्वारा GST को लागू किया गया है। दुनिया में एक सौ इकसठ देश, समझ सकते हैं, है ना। जरूर इस कर में कुछ मतलब खूबी है, जरूर ऐसे कर में खूबी है जिसके कारण एक सौ इकसठ देश इस कर को लागू किया है। तो बहुत ही बेहतरीन कर है, है ना। और धीरे धीरे इन इस कर में जो भी खामी है वह धीरे धीरे काफ़ी हद तक खामी को दूर किया जा चुका है। तो ये था आपका GST, GST कानून देखे, GST बिल देखे, कैसे GST लगता है, ये सब पूरा डिटेल्स में हम लोग देखे। ओके, तो।